नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं एजुकेशन या दृष्टि। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन है, उसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को जरूर हिट कीजिए। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा क्लास इलेवंथ मैथमेटिक्स का chapter 1, basic concept of set और उसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए
ये देखिए दोस्तों, Chapter 1 Sets. आज हम Sets के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले समझते हैं Sets होते क्या हैं। यहाँ मैंने डेफिनेशन लिखी हुई है, a set is a well defined collection of objects. क्या मीनिंग है इसकी? इसकी मीनिंग ये है कि उस सेट के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट्स होंगे, जो भी चीज़ें होंगी, उन्हें हम ऑब्जेक्ट्स कहते हैं या एलिमेंट्स कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ऑब्जेक्ट्स या एलिमेंट्स, उनका एक वेल डिफाइंड कलेक्शन, यानी एक ऐसा समूह जो किसी सेम तरह की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। वेल डिफाइंड का मतलब किसी प्रॉपर्टी को फॉलो करना। तो यानी कि सेट जो है वो क्या है, वह ऑब्जेक्ट्स का ऐसा समूह है जो सेम तरह की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। ठीक है, यह है सेट की परिभाषा यानी डेफिनेशन। अब हम इसे कुछ एग्जांपल समझते हैं, बट इस बार मैथमेटिकल टर्म्स में नहीं, जनरल टर्म में समझते हैं। ये देखिए एग्जांपल दिया हुआ है मैंने। पहला, द रिवर्स ऑफ इंडिया, भारत की नदियाँ। अब देखिए भारत की नदियाँ, इसके अंदर ये सेट क्यों है? क्योंकि इसके अंदर सेट के अंदर जितनी भी है वो भारत की नदियाँ ही तो आएंगी। अब ऐसा तो नहीं है भारत के पर्वत या पहाड़ आ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आप समझ गए होंगे। Second part, the vowels in the English alphabet. English alphabet में वोवेल्स भी एक सेट है। क्यों सेट है? क्योंकि वोवेल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, आपने पढ़ा हुआ है। तो वो जो है पांच वर्ड्स वो वोवेल्स हैं। अब ऐसा तो नहीं मैंने उसमें कॉन्सोनेंट डाल दिया, अगर कॉन्सोनेंट डाला होता तो वो सेट नहीं बनता। आप ये एग्जाम्पल भी अच्छे से समझ गए हैं। देखिए अब यहाँ थर्ड एग्जाम्पल मैंने मैथमेटिकल टर्म्स में भी लिया है कि उसमें भी समझ आना चाहिए। Odd natural number less than 10, मतलब कि odd natural number less than 10 क्या होते हैं, 1 3 5 7 9। अब ये प्रॉपर्टी फॉलो कर रहे हैं ना, क्योंकि वो सब ऑड नेचुरल नंबर है, ऑड है, नेचुरल नंबर है, 10 से लेस है। तो आप समझ गए सेट किसी एक तरह की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, उनका कलेक्शन होता है। अब देखिए ये भी कुछ एग्जाम्पल है Sets के। ये क्या है दोस्तों, the set of natural numbers. ठीक है, नेचुरल नंबर ये एक सेट है, इंटीजर्स नंबर एक सेट है, ये क्या है क्यों, रेशनल नंबर्स एक सेट है, ये रियल नंबर का सेट है, ये पॉजिटिव इंटीजर का सेट है, ये पॉजिटिव रेशनल नंबर का सेट है और ये पॉजिटिव रियल नंबर्स का सेट है। ठीक है, अब मैंने एक सेट लिया है एग्जाम्पल के तौर पे, ये देखिए कैपिटल वी नाम से एक सेट बनाया है। अब आप ध्यान से देखिए जब भी हम सेट लिखते हैं ना तो ये, ये क्या होते हैं दोस्तों, करली ब्रैकेट, इसे हम कहते हैं करली ब्रैकेट। करली ब्रैकेट के अंदर सेट लिखते हैं और हर एक एलिमेंट के बीच में कॉमा आता है सेपरेट करने के लिए। तो ये सेट है हमारा कैपिटल वी से, और है क्या वो उसके अंदर ए ई आई ओ यू, यानी आप समझ गए वोवेल्स का सेट है। ये यही वाला मैंने लिया है सेकंड पार्ट। ठीक है, इस वोवेल्स का सेट है। तो अब हम इसको पढ़ते कैसे हैं, ये जो ए है ये इस सेट के अंदर है ना वी के, तो हम इसको कैसे लिखते हैं, A belongs to capital V, यानी ए बिलोंग्स टू यानी है उसमें, किसमें, इस वाले सेट में, सेट का नाम है V, but B does not belong to V, क्या बी है? बी तो कॉन्सोनेंट है, इसमें है नहीं, तो इसको ऐसे लिखते हैं। अब इसको मैथमेटिकल टर्म्स में कैसे लिखते हैं, ये देखिए स्मॉल ए यानी कि ये बिलोंग्स टू का मतलब ये, ये साइन बिलोंग्स टू होता है, और कैपिटल वी जो यहाँ पे लिखा हुआ है, बट बी कॉन्सोनेंट है इसलिए डज नॉट बिलोंग का साइन ये एक क्रॉस मारते हैं वी। तो आइए सब ये समझ गए हैं। अब बढ़ते हैं आगे। ये देखिए किसी भी सेट को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं, two methods of representing a set. ठीक है, कौन से दो तरीके? फर्स्ट है Roster या टेबुलर फॉर्म, सेकंड होता है Set Builder Form. अब इन दोनों तरीकों को समझते हैं कि आखिर क्या ये फॉर्म होते हैं। ये देखिए पहले का मैंने पहले का मैंने एग्जांपल दिया है कैपिटल बी, वही मैंने सेट लेके चला वोवेल्स का ए ई आई ओ यू। अब ये इस एक्सप्रेशन में लिखा हुआ है, मैंने अभी पहले भी लिख के दिखाया हुआ था। ये कौन सा फॉर्म होता है फ्रेंड्स? ये होता है हमारा Roster फॉर्म या फिर जिसे हम टेबुलर फॉर्म भी कहते हैं। ठीक है, ये आसानी समझ गए हैं। Set Builder Form यानी उसको एक्सप्लेन करके लिखना सेट बिल्डर कहलाता है। कैसे? अब ये देखिए इसी सेट को कैसे लिखते हैं, ये हमने कर्ली ब्रेसेस तो डालेंगे ही। अब कैसे लिखेंगे इसको? ऐसे ना लिख के एक्स, फिर ये colon, X is a vowel in English alphabet. अब इसको हम मैथमेटिकल भाषा में कैसे पढ़ेंगे, यानी ऑल सेट ऑफ एक्स कैसे पढ़ेंगे? All set of X such that X is a vowel in English alphabet. ये हमारी हो गई Set Builder Form, यानी एक्सप्लेन करके कि क्या है, और जब वो कंक्लूड करके निकल जाए यानी Roster या टेबल फॉर्म में आ जाए तो उसे टेबुलर फॉर्म कहते हैं, ए ई आई ओ यू। आप अच्छे से समझ गए हैं, आयु। बढ़ते हैं एक अच्छे एग्जाम्पल की तरफ। आपकी बुक का एग्जाम्पल लिया है मैंने। ये देखिए, write the set x such that x is a positive integer and x square less than 40। Set लिखना है आपको। ये इसने कौन सा फॉर्म दिया है दोस्तों? ये दिया है Set Builder Form, एक्सप्लेन करके दिया है सेट बिल्डर। हमें लिखना है इसकी क्या Roster फॉर्म लिखनी है। कैसे लिखेंगे? अब देखिए इसको Roster फॉर्म कैसे लिखेंगे हम इसको। राइट द सेट, हमने सेट को कोई भी नाम दे दिया है, मान लिया ए नाम दे दिया, उन्होंने नाम नहीं दिया तो हम मान लेते हैं कुछ भी ए। ठीक है, कर्ली ब्रेसेस लगाते हैं। X is a positive integer, आपको पता है पॉजिटिव इंटीजर जीरो नहीं होता, जीरो ना ही पॉजिटिव होता ना ही नेगेटिव होता, न्यूट्रल होता, तो जीरो हम ले नहीं सकते। ठीक है, वन, क्या वन आएगा? क्योंकि इसने बोला x square less than forty, x अगर वन है तो वन का स्क्वायर कीजिए, लेस देन फोर्टी बिल्कुल वन आएगा। इस तरह टू का स्क्वायर होता है फोर, मतलब टू भी आएगा, थ्री, समझ गए दोस्तों, फोर फाइव, ये देखिए सिक्स, ये देखिए सेवन आएगा क्या? नहीं आएगा। क्यों? सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, इसलिए ये, ये देखिए यहाँ पे कर देता हूँ, सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, इसलिए हमने कर्ली ब्रेसेस लगा दिए, कॉमा हटा दिया, ये हमारा बन गया सेट one two three four five six. अब आप समझ गए हैं इस तरीके से ये बनता है। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की तरफ। ये देखिए मैंने एक और एग्जाम्पल लिया है बुक का, इसे सेट मान लेते हैं बी, दिया हुआ है one four nine six twenty five and so on. इसको अब आपको लिखना है Set Builder Form में, ठीक है, टेबुलर फॉर्म में दिया है। कैसे लिखेंगे ये देखिए, बी इज इक्वल टू, हमें पता है आपको पहले इस तरह से लिखना होता है एक्स, such that x is a, क्या है दोस्तों ध्यान से पहचानिए, ये वन का स्क्वायर है, टू का स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है, फोर का स्क्वायर है, फाइव का स्क्वायर है। इसका मतलब ये किसका स्क्वायर है, नेचुरल नंबर का स्क्वायर है। नंबर नेचुरल तो है। एक्स सच दैट, ये देखिए x such that x is a square of natural number, यहाँ लिख देता हूँ मैं x is square of natural number, ठीक है। अब इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं Set Builder Form को, ये देखिए ऐसे भी लिखते हैं इसको, एक्स सच दैट क्या, x is a square of natural number, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, एक्स सच दैट के एक्स किसके बराबर है, स्मॉल एन स्क्वायर के। क्यों, अब यहाँ पे ये कॉलन है, सेमी कॉलन, यहाँ पे स्मॉल एन किससे बिलोंग करता है, कैपिटल एन को। ये दोस्तों ये ध्यान से समझने वाली चीज़ है। एक्स सच दैट के एक्स क्या है, एक्स स्क्वायर है, किसका स्क्वायर है, नेचुरल नंबर का स्क्वायर है एक्स, नेचुरल नंबर का स्क्वायर है एक्स। और जहाँ पे ये नेचुरल नंबर स्मॉल एन किसे बिलोंग करते हैं, ये देखिए नेचुरल नंबर को बिलोंग करता है ये एन। तो ये दोनों अल्टरनेटिव हैं, ये भी Set Builder Form है, ये भी Set Builder Form है, ये बस मैथमेटिकल भाषा में Set Builder Form है, और ये जो है ये Roster या टेबुलर फॉर्म है। आई होप इन दोनों एग्जाम्पल्स को आप अच्छे से समझ गए हैं। बढ़ते हैं आगे। ये देखिए दोस्तों मैंने एक और एग्जाम्पल लिया है, ये सेट मान लेते हैं सी, ठीक है। ये दिया हुआ है one by two, two by three, three by four, four by five, five by six and six by seven. किस फॉर्म में दिया आपको पता है, Roster और टेबुलर फॉर्म में दिया है। इसको आपको लिखना है Set Builder Form में, ठीक है। अब आप बताइए इसको, अब हम इसे कैसे लिखेंगे। आप पहले सबसे पहले ये देखिए सी इक्वल टू लिख लेता हूँ मैं, क्योंकि सेट तो लिखना ही है। अब आप नोटिस कीजिए इसका जो न्यूमरेटर है one two three four five six है, ठीक है। न्यूमरेटर यानी वन से शुरू होता है और छः पे खत्म होता है, छः से आगे एक्सीड नहीं करता। और जो न्यूमरेटर है, एक और चीज़ नोटिस कीजिए, न्यूमरेटर डेनोमिनेटर से ठीक एक कम है, ये भी आप गौर करें, या फिर इसे ऐसा पढ़ सकते हैं कि डेनोमिनेटर न्यूमरेटर से ठीक एक ज़्यादा है। तो आप इसे कैसे लिखेंगे, आप इसे लिखेंगे एक्स सच दैट, ठीक है ना, आप इसको साइन बनाते हैं एक्स सच दैट कि एक्स किसके इक्वल है, is equal to n by n plus one, where ये जो एन है ये किसे बिलोंग करता है, नेचुरल नंबर को। एंड, एंड क्या लिखेंगे आप, ये देखिए, ये भी बताता हूँ मैं आपको। ये देखिए मैंने ये एक फॉर्म लिखी है, समझ रहे हैं आप इसको, एक्स सच दैट एक्स क्या है, is equal to n by n plus one, कि एक मैंने फॉर्म लिख दी इसी की, क्योंकि डेनोमिनेटर न्यूमरेटर से एक ज़्यादा है, ये आपने नोटिस किया। वेयर, और ये एन क्या है, ये नेचुरल नंबर से तो है, one two three four five six, ये सब नेचुरल नंबर है। और ये एन कहाँ तक जा रहा है, वन से लेकर सिक्स तक, क्योंकि ये एन हम ये वाला देखेंगे ना, ये वन से सिक्स तक जा रहा है, अगर ये वन से सिक्स तक जा रहा है तो ये कहाँ से जाएगा, टू से सेवन तक। देखा ना आपने, डिफिकल्ट क्वेश्चन लग रहा था मगर कितनी आसानी से हो गया। अब हम एक और एग्जाम्पल करते हैं और इसे समझते हैं कि ये कैसे होता है Sets का। ये देखिए दोस्तों मैंने एक और एग्जाम्पल लिया है, एग्जाम्पल फाइव है, इसे भी समझ लेते हैं। ये क्या कहता है, match each of the set on the left describe in roster form, यानी जो लेफ्ट में जो Sets है ना वो Roster फॉर्म में दिए हैं। आप यहाँ पे Sets का एक्सप्रेशन देख के समझ गए Roster फॉर्म या टेबुलर फॉर्म है। और राइट साइड में कहने की जरूरत नहीं है, ये अभी हमने आपको पढ़ा है Set Builder Form है, ठीक है। मैच करना है किस कौन सा है किसके साथ मैचिंग होती है। और ध्यान से देखिए ये क्या इसमें दिया है, P R I N C A L, इस सेट में ये है, इनमें से किस में होगा, ये देखिए पॉजिटिव इंटीजर गया, ये तो हो नहीं सकता ना, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, ये भी नहीं हो सकता।
ये भी नहीं हो सकता है, लास्ट वाला देखिए, ये क्या कहता है, X such that X is a letter of the word principal. क्या ये है? एक बार देखिए, P R I N C A L यानी आई पी, ये तो है नहीं, तो इसका ये मैचिंग कैसे होगी? आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि जब भी रिपीटेड वर्ड्स होते हैं ना, तो उसको हम Sets में एक ही बार लिखते हैं। Roster या टेबुलर फॉर्म में रिपीटेड वर्ड्स को सिर्फ एक बार लिखते हैं, उसको रिपीट नहीं करते। तो यानी इसकी मैचिंग फोर्थ के साथ होगी, ठीक है। इसी तरह अब ये इस सेट में केवल जीरो है, तो अब स्टार्टिंग के तीन से मिलाइए, किसके साथ मिलता है? X such that x is a positive integer and x is a divisor of 18। जी नहीं, ये तो है नहीं। सेकंड देखिए, x such that x is an integer and x square minus nine equal to zero, क्या ये होगा? ये भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, ये भी नहीं होगा। Third, x such that x is an integer and x plus one, zero रख के देखिए, zero plus one is equal to one. That means ये क्या कहता है? ये कहता है थर्ड से होगा आपका, मतलब जीरो को अगर हम यहाँ पर रखेंगे एक्स की जगह तो जीरो प्लस वन वन, ठीक है, ये भी मैच हो गया। अब इस तरीके से थर्ड 1 2 3 6 9 18, ये तो आपको साफ पता चल रहा है किसके साथ होगा ये। ये देखिए पॉजिटिव इंटीजर है ये, और सभी 18 के डिवाइजर हैं क्या? ये सभी तो 18 से डिवाइड होंगे। 1 डिवाइड हो जाएगा 2 3 6 9 और 18, ठीक है। अब ये बचा 3 और माइनस थ्री, ये भी रह गया है। पुट करके देख लीजिए, 3 का स्क्वायर 9 माइनस 9 0, इसी तरह माइनस थ्री का स्क्वायर भी पॉजिटिव का 9 प्लस माइनस 9 0। तो आई होप ये सेट आप अच्छे से समझ गए हैं। बस एक चीज़ का आपको नोटिस करना है, जिसे प्रिंसिपल मैंने आपको बताया, इसमें जो चीज़ रिपीट करनी है उसको आप सिर्फ एक बार लिखेंगे, इसका मतलब इसकी मैचिंग इसी के साथ है। तो ये रहा Sets का एक अच्छा खासा इंट्रोडक्शन। आई होप Sets का परिभाषा आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई है, अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। एक्सरसाइज 1.1 करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक रिवीजन कीजिए, कुछ नहीं समझ आता कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर हिट करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स और रिलेटिव के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे अगली वीडियो में। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। वीडियो देखने के लिए thank you, good bye, take care.